नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांगवी। बिहार में कोरोना का रफ्तार जो है अब वो कम होता हुआ नजर आ रहा है। हर दिन जो आंकड़े हैं वो हज़ार के आसपास देखी जा रही है। वहीं आज जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी हुआ है उसमें क्या कुछ आंकड़े पाए गए हैं बिहार के ज़िले में, वो हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले जो बिहार के अगर टॉप तीन ज़िलों की बात कर ले तो पटना, गया और नालंदा, ये तीन ऐसे ज़िले हैं जहां आज सबसे ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव केस मिले हैं। आपको बता दें कि पटना जो है आज फिर से सबसे पहले पायदान पर है। पटना में जो कोरोना के केसेस हैं वो दो सौ बासठ है। वहीं गया की बात कर ले तो वहाँ संतावन केस मिले हैं और नालंदा में जो टोटल कोरोना के केस हैं वो उनचास हैं। तो अब आपको हम बताते हैं कि जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें जो टोटल आज बिहार में कोरोना के केसेस हैं वो 819 हैं। तो अब बात करेंगे बिहार के अन्य ज़िलों की कि क्या कुछ वहाँ केस पाए गए हैं। तो बात सबसे पहले अररिया की करेंगे, जहाँ अररिया में टोटल 22 केस मिले हैं। वहीं अरवल की अगर बात कर ले तो पाँच, औरंगाबाद छः, बांका में दस, बेगूसराय में बारह, भागलपुर में सात, भोजपुर में तीन, बक्सर में छः, दरभंगा में तीस, ईस्ट चंपारण में सत्रह, गोपालगंज में सत्रह, जमुई में नौ, जहानाबाद में बीस, कैमूर में आठ, कटिहार में पाँच मरीज मिले हैं। वहीं अगर किशनगंज की बात करें तो वहाँ नौ मरीज पाए गए हैं। वहीं लखीसराय में दस, मधेपुरा में चौदह, मधुबनी में बारह, मुंगेर में अट्ठारह, मुजफ्फरपुर में चौबीस, नवादा में तेईस, पूर्णिया में सत्रह, रोहतास अठारह, सहरसा चौंतीस, समस्तीपुर नौ, सारण बारह, शेखपुरा सत्रह, सीतामढ़ी पंद्रह, सिवान ग्यारह, सुपौल छः, वैशाली दस और वेस्ट चंपारण में तेरह मरीज पाए गए हैं। तो ये था स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया था, जिसमें आज बिहार में जो टोटल केस हैं वो 819 मिले हैं। वहीं अगर बिहार में टोटल कोरोना केसेस की बात कर ले तो दो लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ ग्यारह है। वहीं अगर एक्टिव केस की बात कर ले बिहार में तो अब तक सात हज़ार सात सौ सत्तर एक्टिव केस मिले हैं। वहीं बिहार जो है रिकवरी मामले में सबसे आगे चल रहा है। आपको बता दें कि बिहार का जो रिकवरी रेट है वो छियानवे दशमलव तीन चार प्रतिशत है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए Nation News के साथ। नमस्कार।